हेलो दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel advance auto electrical powered by S T S Thinkar Thinkar India. दोस्तों, आज हमारे पास एक <clears throat> यूनिक एक फॉल्ट के लिए ईसीएम आया है, ठीक है। इसके अंदर दिक्कत क्या है, देखो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ। अभी देखो, ये मान के चलो ये आपकी गाड़ी है, ठीक है, आपकी गाड़ी है। अभी मैं इसका बैटरी वायर लगा दिया और इग्निशन ऑन किया। इग्निशन ऑन मेरा है, ना तो चक लाइट आ रहा है, ना तो हीटर लाइट आ रहा है, ना तो अपना फ्यूल पंप का लाइट आ रहा है, कोई भी लाइट ऑन नहीं हो रहा है, ठीक है। स्कैन भी हम करते हैं तो भी कम्युनिकेशन एरर आ रही है, ठीक है। अभी इसमें हुआ क्या है, गाड़ी तो रनिंग गाड़ी थी, ठीक है, गाड़ी जो गाड़ी मैकेनिक के पास आई थी वो गाड़ी रनिंग गाड़ी आई थी, तो कुछ एरर के कारण उन्होंने गाड़ी में फ्लैशिंग किया, ईसीएम को फ्लैश किए। वो फ्लैश कैसे किए वो तो मैं जानता नहीं हूँ और टूल का नाम भी लेना नहीं चाहता हूँ, वो किस कारण से ईसीएम डेड हुआ, क्योंकि देखो किसी को हम गिरा के बात नहीं करते हैं। अभी कोई भी ब्रांड का, कोई भी ब्रांड का नीचा में नहीं दिखाऊंगा, ठीक है, वो कोई भी फॉरएवर उस ब्रांड के स्कैनर से ईसीएम को फ्लैश किए तो ईसीएम बंद हो गया, चकलेट भी आना बंद हो गई और गाड़ी स्टार्ट होना भी बंद हो गई, ठीक है। और मैं ये भी नहीं कह रहा हूँ स्कैनर की गलती है, क्योंकि हो सकती है जिस भाई ने इसमें ईसीएम को फ्लैश किया है उसकी भी गलती हो सकती है, सही जगह पे जाके फ्लैशिंग नहीं किया होगा या बैटरी का ध्यान नहीं दिया होगा, ये भी गलती हो सकती है, ठीक है। हम कोई भी, जब तक हम आंखों से देख नहीं सकते जब तक उससे पहले हम कुछ नहीं बोल सकते। और जिसने ये ईसीएम को ख़राब किया वो तो बोल रहा हमने कुछ नहीं किया, डायरेक्ट ईसीएम को फ्लैश किया सही प्रॉपर जगह पे जाके, ऐसा तो मुझे लगता नहीं है, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गलत तो वो किया है। अभी आप देख सकते हैं इसके अंदर चॉकलेट कुछ नहीं आ रहा है और इसके अंदर ईसीएम COMMUNICATION भी अभी नहीं हो रहा है, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे, इसके अंदर केटीएम से डेटा डालने की कोशिश करेंगे, क्या केटीएम से डेटा जा सकता है क्या। इसका ये कनेक्शन रहता है, देख सकते हैं ये इसका कनेक्शन रहता है। और बिना टाइम वेस्ट किए हुए मैं अभी सारा कुछ कनेक्शन लगा लेता हूँ, लगा के मैं आपको बताता हूँ क्या ऐसा कुछ फ्लैशिंग मारने के बाद ईसीएम डेटा ख़राब हो जाएगा तो हम क्या केटीएम से या केटेक से डेटा डाल के इसको रिकवर कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, क्योंकि मेरे को लगता है ये बहुत हेल्पफुल वीडियो है। और क्योंकि जो कम थोड़ी नॉलेज की वजह से पूरा ईसीएम ख़राब कर देते हैं, तो हम केटीएम से या केटेक से, अभी मैं केटीएम से करूँगा, केटीएम से डेटा डालने की कोशिश करूँगा, प्रॉपर डेटा जा रहा है क्या और मेरा चॉकलेट सारा कुछ आ रहा है क्या, मैं देख लेता हूँ, ठीक है। और मुझे उम्मीद है इस वीडियो में आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा, ठीक है। डेटा करप्ट होने से भी अपना ईसीएम ख़राब हो सकता है और कम्युनिकेशन भी एरर आ सकती है, चॉकलेट भी नहीं आ सकता, फ्यूल पंप ऑन भी नहीं हो सकता, बहुत सारे एरर आ सकते हैं। तो अभी मैं देखूंगा अपने केटीएम की मदद से मैं डेटा डाल के देख लूँगा पहले। अभी आपको मैं कनेक्शन बिना टाइम वेस्ट किए हुए कनेक्शन में लगा के आपको मैं बताता हूँ फ्रेंड्स। हाँ दोस्तों, हमने अभी पूरा कनेक्शन लगा दिया है, ठीक है। अभी अपना जो है पीसीएम फ्लैश उसको हम ओपन करेंगे। अभी हमने इसका सारा कुछ सेलेक्ट कर लिया, आइडेंटिफिकेशन करके देखते हैं क्या हमारा ईसीएम आइडेंटिफिकेशन हो रहा है क्या। हाँ, अपना आइडेंटिफिकेशन हो रहा है, ईसीएम आइडेंटिफिकेशन हो रहा है, क्योंकि गाड़ी के अंदर चकलेट भी नहीं आ रही है, कुछ भी नहीं आ रही है। ये क्यों हुआ, डेटा इसका करप्ट हुआ, इसके कारण चकलेट कुछ नहीं आ रही है। तो हमारा जो ईसीएम है वो आइडेंटिफिकेशन हो चुका है। एक बार हम रीड करने की कोशिश करेंगे, क्या ये रीड हो सकता है क्या। <clears throat> हाँ, रीड तो हो रहा है, ठीक है। अभी मैं इसको एक दूसरा एक प्रॉपर डेटा डालूंगा, डाल के मैं टेस्टिंग करूंगा क्या अपना दोबारा चॉकलेट आ गया क्या। हाँ दोस्तों, हमने इसके अंदर डेटा डाल दिया है, ठीक है। अभी हम टेस्टिंग करेंगे क्या हमारा चकलाइट, हीटर लाइट सारा कुछ आ गया है क्या। सबसे पहले मैं पावर ऑन करता हूँ और दूसरा इग्निशन ऑन करता हूँ। देख सकते हैं फ्यूल पंप का लाइट आ गया है, मेन रिले आ गया है, चकलेट ब्लिंक कर रहा है क्योंकि हमने इसके अंदर इमो का फाइल डाला है, ठीक है। अभी मैं क्रैंकिंग करूँगा, देख सकते हैं क्रैंकिंग हो रही है, आवाज़ आपको आ रहा होगा, क्रैंकिंग प्रॉपर हो रही है। इसका मतलब क्या है, ये जो वीडियो बनाने का मतलब क्या है, देखो छोटी सी एक क्या बोलते हैं उसको, छोटी सी कम नॉलेज, यानी कम नॉलेज की वजह से समझते हैं मैकेनिक हमारा ईसीएम ख़राब हो गया, ठीक है। और प्रॉपर तरीके से कैसे फ्लैशिंग करना चाहिए, क्या उस हमें ध्यान रखना चाहिए ईसीएम फ्लैशिंग करने के टाइम, ये सब उनको अच्छे तरीके से मालूम होना चाहिए। ये इनको क्यों मालूम नहीं होता है, कहीं पे स्कैनर ले लेते हैं बिना सपोर्ट के, ना तो उनको कुछ मालूम नहीं होता स्कैनर क्या है मालूम नहीं रहता है, और स्कैनर के अंदर फ्लैशिंग किस पर्पस से करना चाहिए और किस वजह से फ्लैशिंग करना चाहिए, कुछ भी इनको नॉलेज नहीं रहती है। स्कैनर लेके डायरेक्ट फ्लैशिंग के लिए डाल देते हैं। और कभी ऐसी फ्लैशिंग करने के टाइम दिक्कत आ गई तो पूछते हैं भाई ऐसा हो गया, हमारा ईसीएम ख़राब हो गया, ये हो गया, वो हो गया, ठीक है। <clears throat> तो अभी मैं कुछ कहना नहीं चाहता हूँ। तो मेरा बोलने का मतलब क्या है, ऐसा कभी आप ईसीएम को फ्लैशिंग कर रहे हैं तब आपका चाबी का लाइट और चक लाइट और फ्यूल लाइट सारा कुछ आपका चला गया तो आप समझ जाओ आपका ईसीएम के अंदर डेटा गलत तरीके से गया और गलत डेटा गया है। तो आप उसका केटीएम या केटेक से आप बराबर डेटा डाल के आप काम कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें, सब्सक्राइब करें चैनल को। Thanks for watching.